सब्सक्राइब कीजिए जेपी ट्यूटिंग चैनल को फिर बेल आइकन को प्रेस कीजिए और सीखते रहे हमा सथ वेब डिजाइन एंड डेवलपमेंट स्वागतम दूस्तों मैं हुथि निश्पंचाल और आप है इस्पक चैनल जेपी ट्यूटिंग पर और आज हम सीखने जा रहे हैं पी एचपी में सेशन तो लेट्स गो अब बात आती है कि सेशन क्या होता है तो दोफो सेशन एक टेमपरेरी फाइल होती है जिसके अंदर इपोंशन स्टोर होती है और वो फाइल सरवर पे स्टोर होती है यानि कि हमारा सेशन जब ऐत होता है जब होग कहोज सेशन पी होता है तो वो से उसमें सेशन स्टोर नहीं होता नहीं होता है उस सेशन एक बहुत ही स्टोर चीश एक होती हैं जासा कि मेन आपको सब्सक्राइब तो वो secure ही मानी जातीए और इस ता concept में आपको एक example के पूर समझाता हूं suppose कि हमारे पास एक variable है $a कोई भी variable उसा text by z और उसमें हमने information फिल करिए उसमें हमने a text message डाला है hello world और अब हमारे website में 5 pages से अब हमें चाहते हैं उस $a variable गयाने की message को हम page number one पे भी उसकर ना चाहते हैं 2 पर भी 3 पर भी and more than one page पर भी तो हम क्या करेंगे हम उस message हम उस message को एक session में store करवा देंगे session में store करवाने की बाद उसके बाद हम जिसी भी page पे जिपने भी page पे जिपने भी बार more than one time अगर उस variable को कैज करना चाहते हैं तो हम उसे session के मदल से use कर सकते हैं तो हम डिजाइन इतना अच्छा नहीं बनाएंगे मदल सी सब्सक्राइब में हम कोई बहुत आरे डिजाइन पर ज्यान नहीं देंगे और मैं कोड़ा सा आप आसली इंप्लमेंट करूंगा वेब डिजाइन के पेज को और ये session का concept हम हम वेलिडेशन के रूप में सीखने जा रहे हैं हमें HTML में एक सिंपल सा राजिस्ट्रेशन फॉर्म बनेंगे तो हमारे बहुत सारे पीड़ दोंगे फर्स नेम लास नेम टेंडर इमेल एंड और इसी रूप में हम सेशन को समझेगे और इस इस concept का यूज करके आप बहुत सारे काम कर सकते हैं वह जब आप कुछी सीख जाएंगे तो आप तुझी समय जाएंगे जिसका यूज आपको कहते करना है तो मित दे हैं अगले डिटर्मेंट अब तक के लिए गुद्बाए